Hey welcome back, मैं राकेश Fitness Coach स्वागत करता हूं आपका Physique Editor में। आज हम बात करेंगे treadmill running versus outdoor running. क्या बेसिक डिफरेंस होता है इन दोनों में और क्या बेस्ट रहेगा आपके लिए। वेल, treadmill में रन करना या फिर आउटडोर में रन करना, दोनों के ही अपने अपने एडवांटेजेस है। बट क्या आप जानना चाहते हैं कि क्या क्या एडवांटेजेस है? क्या आपको इंटरेस्टेड है ऐसी वीडियोस में? तो चैनल को सब्सक्राइब करो और एक लाइक करो। Hey guys, welcome to Physique Editor. मैं हूं राकेश। आज हम बात करेंगे treadmill versus outdoor running. देखिए, treadmill versus outdoor running में डिफरेंस क्या है कि जब भी आप आउटडोर रन करते हैं तो वहाँ पे आपको रेजिस्टेंस मिलता है। रेजिस्टेंस यानी रोकने की क्षमता। जब भी आप अपना स्टेप आगे बढ़ाते हैं, पैर फुट आगे लेते हैं, तब ज़मीन आपको रोकता है। बट treadmill में ऐसा बिल्कुल नहीं होता। treadmill में नीचे जो सरफेस है वो खुद ही रोल करता रहता है और हेल्प करता है आपको आगे बढ़ने में। वेल, treadmill के कंपेयर में outdoor running में आपको थोड़ा ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ता है क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा ही रेजिस्टेंट होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट में हम डिस्कस करेंगे सरफेस की। सरफेस यानी ग्राउंड। treadmill में एक प्लेन सरफेस होता है, तो वहाँ पे आपको एक सरफेस को मेंटेन रख के आपको आगे बढ़ने के लिए कोई ज़्यादा एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं डालना पड़ेगा। बट अगर हम बात करें outdoor running की, तो वहाँ पे सरफेस जो होता है ना, वो बिल्कुल भी स्ट्रेट नहीं होता है। कहीं ना कहीं थोड़ा सा उठा हुआ, बैठा हुआ, यानी कि उबड़ खाबड़ रास्ते होते हैं। तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ता है कि आपको अपना स्टेप जो है रखना है वो देख के रखना पड़ता है। वहाँ पे आपके एंकल को, आपके नीज को थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट डालना पड़ता है। आपको मेंटली चैलेंज हो जाता है कि किस तरह से आप अपना फुट रखें ताकि आप अनबैलेंस भी ना हो, गिरे भी ना और अपना रनिंग जो है कंटिन्यू करते रहे। बट ऐसा एडवांटेज आपको बिल्कुल भी treadmill में नहीं मिलता है। वेल, इसी रीज़न से outdoor running treadmill के कंपेयर में थोड़ा ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाता है। वेल, नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करेंगे सीनियरीज की। तो क्या होता है जब आप आउटडोर रन करते हैं, जब आप आउटडोर रन कर ही रहे हैं तब आप देखेंगे कि अपने आसपास बहुत सारे लोग हैं जो आप ही की तरह फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हैं। आपके आसपास कई सारी ग्रीनरीज है, कई सारे गार्डन्स है जो आपको एक बेटर हैप्पी मूड में हेल्प करते हैं। आप एक्सरसाइज तो कर रहे हैं, बॉडी को तो थका रहे हैं, लेकिन मेंटली आप हैप्पी भी हो रहे हैं at a time. But treadmill में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। treadmill में हर दिन एवरी डे आप एक ही जगह चले जा रहे हैं, एक ही जगह दौड़े जा रहे हैं, तो वो मेंटली आपके लिए थोड़ा ज़्यादा ही बोरिंग हो जाता है अगर आप रेगुलर बेसिस पे एक्सरसाइज और कार्डियो Training कर रहे हैं तो। हे नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करेंगे कुशनिंग के ऊपर। कुशनिंग क्या होता है? कुशनिंग हमारे शूज़ में जो सोल लगे होते हैं, जो सॉफ्ट सोल होते हैं, वो हमारे नीज़ के लिए, हमारे जॉइंट्स के लिए, एंकल ओवरऑल जॉइंट्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। हमारे जॉइंट्स पे वो एक शॉक एब्जॉर्ब जो होता है ना, वो कर लेते हैं, शॉक नहीं आने देते हैं। बट अगर आपका एक treadmill अच्छे क्वालिटी का है तो उसमें भी थोड़ा सा कुशनिंग होगा। बट अगर आप रोड पे भाग रहे हैं, कंक्रीट रोड्स, तो वहाँ पे आपको ज़रा भी कुशनिंग नहीं मिलेगा। जो थोड़ा कुशनिंग है आपको आपके शूज़ से ही मिलने वाला है, तो आपके एंकल्स पे, नीज़ पे आपको शॉक लगेगा। बट अगर आप ग्राउंड में भाग रहे हैं, कोई भी टाइप का ग्राउंड हो जहाँ पे ग्रीनरी है, ग्रासेस है, अच्छी क्वालिटी की मिट्टी है, तो वहाँ पे आपको अच्छा कुशनिंग मिलेगा। नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे टाइमिंग, तो यहाँ पे TREADMILL में ही ज़्यादा एडवांटेज दिख रहा है, क्योंकि अगर आप रात को रनिंग करना चाहते हैं या फिर आपका वर्क स्केड्यूल ख़त्म करने के बाद आपको रात को टाइम मिल रहा है जिम करने को और आप रात को रनिंग कर रहे हैं, तब तो आप रोड पे या गार्डन पे नहीं कर सकते, तब तो आपको TREADMIL में ही करना पड़ेगा। वेल, ये टाइम डिपेंडेंट है बहुत। आप आराम से रात को एक अपने जिम में आराम से आप रनिंग कर सकते हैं। वेल, आपके आसपास के सोसाइटी में, गार्डन में या रोड में रात को रनिंग करना आपके लिए बहुत इनकन्वीनियंट हो जाएगा, इसीलिए यहाँ पे TREADMIL एडवांटेज में आता है। वेल, क्योंकि TREADMIL घरों के और जिम्स के अंदर होता है तो यहाँ पे आपको वेदर का भी एडवांटेज मिलता है। लाइक बहुत ज़्यादा धूप है या बहुत ज़्यादा बारिश है तो आपको यहाँ पे भी एडवांटेज मिलता है, आप प्रेफर करेंगे TREADMIL को ही। वेल, नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करेंगे मोर चैलेंज ऑन TREADMIL. जी हाँ, TREADMIL में आपको थोड़ा सा ज़्यादा चैलेंज करने का खुद को मौका मिलता है। ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीका है TREADMIL में आने का। वेल, जो पहाड़ चढ़ने का इफेक्ट होता है, लाइक डिग्रीज के ऊपर टेन ट्वेंटी, अगर आप ऑलरेडी TREADMIL यूज़ करते हैं तो आप समझ पा रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ, तो वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलता है खुद को चैलेंज करने का। वेल, लास्ट पॉइंट हम डिस्कस करेंगे कि दोनों में से हमें कौन सा यूज़ करना है। वेल गाइज, अगर आप रेगुलर बेसिस पर रनिंग करना पसंद करते हैं या फिर आप कार्डियो करते हैं तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप बाहर ग्राउंड में रनिंग करें, ग्रासेस ग्रीनरीज का मज़ा ले। बट कभी कभार अगर आप खुद को ज़्यादा चैलेंज करना चाहते हैं तो आप TREADMIL में आए और TREADMIL में जो इंक्लाइन होता है ना, ten degree, fifteen degree, twenty degree, उन सब का एडवांटेजेस ले। गाइज एक लास्ट पॉइंट और, यहाँ पे मैं ब्रीदिंग पैटर्न के ऊपर डिस्कस करने वाला हूँ। ब्रीदिंग पैटर्न में मैं ज़्यादा इन डेप्थ नहीं जाने वाला। ब्रीदिंग पैटर्न यानी कि आप जब नाक से सांस लेते हैं और नाक से सांस छोड़ते हैं तो रनिंग के टाइम पे आपको ध्यान रखना है कि आप मुंह से सांस लिए, मुंह से सांस बाहर छोड़े, क्योंकि जैसे ही आप रनिंग करना स्टार्ट करेंगे, थकने लगेंगे, तो आप बहुत हैवी अमाउंट में एयर अंदर लेंगे और हैवी अमाउंट में एयर अंदर से बाहर निकालेंगे, तो नोज़ का जो पाइप है वो उतना अमाउंट का एयर कैरी नहीं कर सकता। तो वहाँ पे आपके गले का जो पाइप है वो उतना एयर कैरी करेगा आपके अंदर और आपके अंदर से उतना बाहर भी निकालेगा। जितना अच्छे से आप ऑक्सीजन ले पाएंगे उतना अच्छा आपका ब्रेन चलेगा और ब्रेन आपके बॉडी के अदर ऑर्गन्स को सिग्नल भेजता रहेगा, उतना एक्टिव आप रह पाएंगे। गाइज ये था treadmill VS outdoor running के कुछ अमेजिंग एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस। अब आपको डिसाइड करना है कि क्या आपको सूट करता है और कौन सा आप ज़्यादा पसंद करते हैं। गाइज उम्मीद करता हूँ कि आज का ये नॉलेज आपको वैल्यूएबल लगा होगा और पसंद आया होगा। गाइज इस तरह की interesting knowledge is related to fitness मैं यहाँ बनाते रहता हूँ। अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करो, एक लाइक करो। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए thank you.